हेलो किड्स, आज हम Chapter-5 Fractions के Exercise 6 का Question नंबर 2 करेंगे। ओके, Question नंबर 1 हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में कर लिया था। चलिए अब सबसे पहले आप देखिए, ये क्वेश्चन जो हैं ये प्रॉब्लम सम्स हैं और प्रॉब्लम सम्स आपने एडिशन में, सब्ट्रैक्शन में किए ही होंगे। इसी तरह फ्रैक्शन में भी कुछ प्रॉब्लम सम्स होते हैं। चलिए पहले हम इस प्रॉब्लम सम को रीड करते हैं, पढ़ते हैं और समझते हैं। Question नंबर 2 में लिखा है, Rohini has a red ribbon of length 4 and one upon five metre. यानी कि रोहिणी के पास रेड कलर का रिबन है जिसकी लेंथ, लेंथ मतलब जिसकी लंबाई 4 and one upon five metre है। And a green ribbon of length 3 and one upon two metre, और उसके पास ग्रीन कलर का रिबन भी है जिसकी लेंथ है 3 and one upon two metre. आगे लिखा है what is the total length of the two ribbons. बच्चों इस शब्द पे, इस वर्ड पे ध्यान दीजिए, टोटल। पूछा गया है कि टोटल लेंथ क्या है इन टू रिबन्स की। आपने प्रॉब्लम सम्स किए थे, टोटल जहाँ भी आए, ये शब्द जहाँ भी आए, ये वर्ड टोटल मीन्स होता है ऐड करना। ओके, यानी कि आपको इन दोनों रिबन्स की टोटल लेंथ बतानी है, यानी हमें इन दोनों को ऐड करके आंसर बताना है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम सोल्यूशन। सबसे पहले प्रॉब्लम सम्स में हमें कुछ कोटेशंस लिखनी होती हैं। हमें ये देखना है कि रोहिणी हमारे पास अवेलेबल क्या है। सबसे पहले Rohini has a red ribbon, तो आपको यहाँ लिखना है length of red ribbon, length of red ribbon. Okay, क्या है length? 4 and one upon five metre, 4 and one upon five metre. बच्चों आप इसको 4 होल वन अपॉन फाइव भी पढ़ सकते हैं। चलिए फर्स्ट हो गया हमारा। सेकंड में हमारा है green ribbon of length 3 and one upon two metre. तो लेंथ ऑफ ग्रीन रिबन क्या है? आप यहाँ लिखेंगे लेंथ ऑफ ग्रीन रिबन क्या है हमारी? 3 and one upon two metre is equal to 3 and one upon two metre. Okay, ये हमारा इतना जो हमारे पास अवेलेबल है वो हमने लिख लिया और ये हमारी सिंपल कोटेशन है। उसके बाद है what is the total length. अब हमें ये बताना है आंसर, तो यहाँ पे आप लिखेंगे total length of the two ribbons.
ओके, यहाँ से आप ये कोटेशन उतार सकते हैं। Total length of the two ribbons, तो ये दोनों टोटल लेंथ हैं, जो ये जो लेंथ है इन दोनों, इन दोनों को इस प्रकार आप लिखेंगे four and one upon five metre plus three and one upon two metre. Okay, यानी कि आपको इन दोनों को जब टोटल करेंगे तो वो आपका आंसर आएगा। अब हमें इन्हें ऐड करना है। आपने फ्रैक्शन में ऐड करना सीख ही लिया है। सबसे पहले हम यहाँ लिख लेंगे four and one upon five plus three and one upon two. दोनों के साथ मीटर लिखा है तो हम इन्हें ब्रैकेट में बंद करके यहाँ एम लिख देंगे। इसका मतलब कि दोनों के साथ मीटर है और हम इजीली सम को सॉल्व कर लेंगे। चलिए, सबसे पहले इसमें मिक्स फ्रैक्शन है, हमें इन्हें नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी में वन ऐड करेंगे, twenty one upon five plus two three ज़ा सिक्स, सिक्स में वन ऐड करेंगे तो seven upon two metre. Okay, add करने के लिए हमें ये देखना है कि डिनोमिनेटर हमारे सेम होने चाहिए। हमारे डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो हमें एलसीएम निकालना होगा। यहाँ पे रफ वर्क करेंगे, फाइव एंड टू का एलसीएम निकालने के लिए यहाँ पे हम पहले टू नंबर लेंगे। फाइव नहीं आता है तो फाइव का फाइव उतार लेंगे टू की टेबल में। अब टू वन ज़ा टू। अब यहाँ देखिए खाली फाइव बचा, फाइव सिर्फ अपनी टेबल में आता है, फाइव वन ज़ा फाइव और वन का वन लिख लेंगे। Two into five is equal to two five ज़ा टेन, तो हमारा एलसीएम कितना हो गया बच्चों, टेन। ओके, चलिए अब हम यहाँ पे आते हैं। डिनोमिनेटर में देखिए हमें इसे टेन बनाना है। फाइव की टेबल तब तक पढ़ी जब तक टेन ना आए। फाइव टू ज़ा टेन, ये देखिए फाइव टू ज़ा क्या होता है, टेन। अब टू की टेबल तब तक पढ़ी जब तक टेन ना आए, टू फाइव ज़ा टेन, यस टू फाइव ज़ा में टेन आता है। और जिस नंबर से हमने नीचे मल्टीप्लाई किया है डिनोमिनेटर को, उसी नंबर से हम ऊपर न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई करेंगे। ये देखिए मैं छोटा छोटा लिख रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। ओके, ये फाइव से ये टू से। अब इन्हें मल्टीप्लाई करके लिख लीजिए। ट्वेंटी वन टू ज़ा, यहाँ देखिए ट्वेंटी वन टू ज़ा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, इस तरह फोर्टी टू, आपने फोर्टी टू लिख दिया। फाइव टू ज़ा टेन प्लस सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव एंड टू फाइव ज़ा टेन, होल करके एम लिख लीजिए। ओके, आप देखिए आपके डिनोमिनेटर सेम हो गए। अब हम क्या करेंगे, एक लाइन लगाएंगे, टेन नीचे लिखेंगे, फोर्टी टू प्लस थर्टी फाइव लिखेंगे। ओके, अब यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज, दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, फोर्टी टू और थर्टी फाइव को ऐड करिए Seven, four and three seven, seventy seven आया है हमारा आंसर। ओके, तो यहाँ पे लिखिए सेवेंटी सेवन अपॉन ये रहा टेन एम। लेकिन हमें इसे मिक्स फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट करना है क्योंकि क्वेश्चन तो मिक्स फ्रैक्शन में था। चलिए अब इसको हम यहाँ पे एक बार डिवाइड करके देख लेते हैं। ये टेन बाहर, न्यूमरेटर हमेशा अंदर रहता है। टेन सेवन ज़ा सेवेंटी आया और यहाँ पे बैलेंस बचा सेवन। आंसर हमारा होल नंबर होता है बच्चों, तो यहाँ पे आप लिखिए सेवन एंड हमारा डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर ही रहता है टेन, और ये जो बैलेंस है ये ऊपर न्यूमरेटर आ गया, तो seven and seven upon ten ये हमारा आंसर आया। और इस आंसर को हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे the total length of the two ribbons are, देखिए the total length of the two ribbons are seven and seven upon ten metre. This is your correct answer. Okay, so students, problem sums में आप हमेशा ध्यान रखिए, प्रॉब्लम को अच्छे से पढ़िए, उसके बाद आपको कोटेशन उसकी लिखनी होती है। कोटेशन आप क्वेश्चन में से आराम से उठा सकते हैं। टोटल मतलब ऐड करना है, तो हमने ये ऐड किया और एंड में आपको आंसर भी लिखना है, तभी आपको पूरे नंबर मिलते हैं। Okay students, I hope you all have understood this question number two. Okay, let's meet in the next video. Goodbye everyone.